और भाई उत्राखंट के हलवानी में आने वाले विधानसभा चुनावों के मद्दे नजर कॉंग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई बताते चले कि कॉंग्रेस कार्याले स्वराच आश्रम मेनैनिताल और उधमसिन नगर जिले की 15 विधानसभा सीटों के स्क्रीनिंग हुई स्क्रीनिंग कमेटी ने कॉंग्रेस के सभी संभावित दावेदारों से विस्तार से चर्चा भी की जानकारी के मुताबिक अब तक स्क्रीनिंग कमेटी 34 विधानसभा सीटों के स्क्रीनिंग कर चुकी है और माना ये जा रहा है कि कॉंग्रेस पार्टे इस बार अच्छी छवी वाले मेहनती और जीतने वाले व्यक्ति को ही टिकट देगी इसी करम में इसी कड़ी में 22 दिसंबर के बाद स्क्रीनिंग कमेटी के इंद्रिय चुनाप समिती को अपनी रिपोर्ट भी सौपेगी और आचार सहिता लागू होने से पहले कॉंग्रेस कुछ सीटों पर प्रत्याशियों का एलान भी कर सकती है वहीं स्क्रीनिंग कमेटी के अध्याक्ष अविनाश पांडे का ये कहना है कि सभी दावेदारों से एक एक कार उन्होंने राय शुमारी की है जो दावेदार महनती और जिताओ होगा पार्टी उसे को टिकरते की केंद्रियर जाल समीथी को केंद्रियर समीथी के सामने चुनाव समीथी के सामने समिट हो राज़ी